नमस्कार, welcome to StudyIQ। मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। china को देखिए, आज के समय सबसे बड़ा डर यह है कि इंडियन ओशन में जो एक बहुत बड़ा खजाना है, कई बिलियंस ऑफ डॉलर्स का खजाना, कोबाल्ट का खजाना, जिसको लेकर पूरे इंडियन ओशन में आप कह लीजिए एक बार को cobalt war चल रही है। इससे रिलेटेड आप देखोगे इतने सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं हिंदी में, इंग्लिश में। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है, हिंद महासागर में कोबाल्ट के पहाड़ पर कब्जे की लड़ाई। एक तरफ इंडिया है, एक तरफ china है। china बहुत ज़्यादा डरा हुआ है इस बात को लेकर कि इंडिया इस रेस में आगे ना निकल जाए और जो वो पहाड़ है इंडियन ओशन में कोबाल्ट का, ये इंडिया के पास ना चला जाए, इंडिया यहाँ पर माइनिंग ना स्टार्ट कर दे। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ये cobalt war जिसकी बात हर कोई कर रहा है ये है क्या। ये एक ऐसा टॉपिक है वैसे बाय द वे जहाँ पे बहुत ज़्यादा कम आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, लोग इन टॉपिक्स पर वीडियो बनाते हैं नहीं, बहुत ही यूनिक टॉपिक है और बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को भी मिलेगा कि समुद्र के अंदर छुपे खजाने पर भारत को क्या अधिकार मिलेगा या नहीं मिलेगा, पूरी कहानी क्या है। So a lot to know, a lot to discuss as always, मगर सबसे पहले बेसिक्स जान लेते हैं। नाउ यहाँ पे अपने सामने आप देख पाओगे ये है कोबाल्ट। जी हाँ, इसका कलर ब्लू होता है और कोबाल्ट के बारे में आपने लाइफ में एक बार सुना तो पक्का होगा, मगर इसके यूजेस के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। कई बार जब हम बैटरीज की बात करते हैं, मोबाइल फ़ोन बैटरीज या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बैटरी, तो सीधा माइंड में आता है लिथियम। बस लिथियम हमको एक्वायर करना है, लिथियम आ गया, बस ठीक है, अब हम बैटरीज बना लेंगे। मगर लिथियम के साथ साथ आपको बैटरीज के लिए कोबाल्ट भी चाहिए। कोबाल्ट के बिना आपकी लिथियम बैटरीज काम करेंगी नहीं। तो मोबाइल फ़ोन बैटरीज हो, चाहे लैपटॉप की बैटरीज हो या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बैटरी हो, और तो और फाइटर जेट का प्रोडक्शन हो, या फिर आपको स्टील बनाना है, high level steel, cobalt steel बनाना है, हर काम के लिए कोबाल्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ही रेयर मिनरल है, दुनिया के कुछ ही लोकेशंस में अवेलेबल है और इंडिया की देखिए लॉटरी लग सकती है अगर हिंद महासागर में जो एक अंडर वाटर पहाड़ है वहां तक हम पहुंच गए और वहां पे माइनिंग करने की अनुमति मिल गई। अब यहाँ पे आप लोग एक सवाल पूछ सकते हैं, वेट, क्या मैंने सही कहा है? एक पहाड़ जो डूबा हुआ है हिंद महासागर में, एक सी माउंट, और वो भी कोबाल्ट का बना हुआ, जरातार कोबाल्ट का बना हुआ, क्या ये एग्जिस्ट करता है? जी हाँ बिल्कुल, और इसलिए आपने देखा होगा इस टाइप की हेडलाइंस यहाँ पर बनी है, हिंद महासागर में कोबाल्ट के पहाड़ पर कब्जे की लड़ाई। तो जो ये कोबाल्ट का पहाड़ है ये यहाँ पे आपको मिलेगा। यहाँ पे है nikitin seamount, कुदरत का एक बहुत ही ज्यादा यूनिक करिश्मा है। कई मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले यहाँ पे एक वॉल्केनो हुआ करता था, वॉल्केनो का इरप्शन हुआ। और वैसे मैं आपको बता दूं, आप सोच कर देखो, इंडियन ओशन में वॉल्केनोज बहुत ज़्यादा कम है, वॉल्केनोज यूजुअली मिलते हैं पैसिफिक ओशन के आसपास, मगर इंडियन ओशन में जो कुछ इक्का दुक्का वॉल्केनोज थे उनमें से एक यहाँ पर था, इरप्शन हुआ और इरप्शन के बाद जो भी अंदर से मैग्मा निकला उसका इवेंचुअली बन गया एक बहुत ही बड़ा पहाड़, एक अंडर वाटर पहाड़ जिसको आज के समय हम लोग कहते हैं nikitin seamount. और ये जो सी माउंट है बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। आप अगर इन टर्म्स ऑफ देखो एक सर्टन अमाउंट आप मुझसे पूछो कि इस माउंटेन की वैल्यू कितनी होगी, 100 बिलियन 200 बिलियन, ये कहना मुश्किल है क्योंकि दुनिया को अभी पता नहीं है कि यहाँ पर कितना कोबाल्ट है, कितना कॉपर है, कितने और वेरियस टाइप के मेटल्स मिनरल्स हैं। मगर एक बात तो पता है, ये पहाड़ लिटरली खजाना है। अगर एक देश जो मैन्युफैक्चरिंग करना चाहता है, जो चाहता है कि वो आत्मनिर्भर बन जाए मिनरल्स के मामले में, उस कंट्री के लिए nikitin seamount बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और भारत ने हाल ही में एक इंटरनेशनल संगठन को अपील करी है कि देखिए हमें nikitin seamount पे काम करना है, हमें अनुमति दीजिए, क्योंकि nikitin seamount जैसे कि आप देख सकते हैं किसी कंट्री का पार्ट नहीं है, ये कंप्लीटली इंटरनेशनल वाटर्स में आता है। और ये सब जानकारी प्राप्त करने के बाद अब आप समझ गए होंगे कि ये क्यों लिखा हुआ है हर जगह कि India has sought rights to explore an under water cobalt rich mountain. देखिए एक इंटरनेशनल संगठन है इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी, ये जमैका में आपको मिलेगा। भारत के ऑफिशियल्स, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वहां पर गए, एक एप्लीकेशन डाली और एप्लीकेशन डालने की फीस पता कितनी होती है यहाँ पर, पांच लाख डॉलर। एक लाख डॉलर होते हैं करीब आप कह लीजिए 85 लाख रुपीस, तो लगभग आप कह लीजिए चार साढ़े चार करोड़ रुपए की तो सिर्फ एप्लीकेशन होती है। वहां पर इंडिया ने बस ये लिखा है कि ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे पूरे रीजन की तरक्की हो सकती है, हमारी तरक्की हो सकती है, यहाँ पर बहुत सारा कोबाल्ट है, हमें माइनिंग करनी है तो हमें आप अनुमति दीजिए कि हम यहाँ पर काम कर पाए। और इंडिया के लिए देखिए ये गेम चेंजर हो सकता है अगर इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी ने बोल दिया कि इंडिया ये आपका हुआ, यहाँ पर जो भी कोबाल्ट है ये आपका हुआ, माइनिंग आप शुरू कर दीजिए। मगर ये सब इतना आसान होगा नहीं, क्योंकि जहां पर एक तरफ इंडिया देख रहा है nikitin seamount को, श्रीलंका भी कह रहा है कि हम भी यहाँ पर माइनिंग करेंगे। अब यहाँ पे आपको वेट, श्रीलंका ये वही देश है ना जिसको हमने रिसेंटली लोन देकर डिफॉल्ट से बचाया है, जिस कंट्री के प्रेसिडेंट खुद कहते हैं कि श्रीलंका ने पिछले दो बहुत ज्यादा कठिन साल इंडिया की हेल्प से ही बिताए हैं, अगर इंडिया ना हेल्प करता तो श्रीलंका ये दो साल ना काट पाता। यही श्रीलंका अब nikitin seamount को देख रहा है। देखिए इन दी एंड याद रखिएगा, हर कंट्री एक बार एक पीस ऑफ लैंड, एक कंट्री बन गया तो फिर उसका खुद का दिमाग है, खुद की इच्छाएं हैं, खुद की महत्वाकांक्षाएं हैं। श्रीलंका भी कहता है कि हम क्यों नहीं, इंडिया से ज्यादा पास nikitin seamount के तो हम हैं, हम यहाँ पर जाएंगे, हम यहाँ पर माइनिंग करेंगे। दूसरी तरफ मालदीव्स ने भी थोड़ा बहुत अपना इंटरेस्ट शो किया है इस सी माउंट को लेकर। हालांकि मालदीव्स के पास इतना पैसा है नहीं कि माइनिंग करेंगे तो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी मालदीव्स की अपील को इतना सीरियसली लेता नहीं है। मेन आप कह लीजिए श्रीलंका का जो क्लेम है ये मेन है। अब यहाँ पे आप पूछोगे मगर इस सब में चाइना कहाँ पे आता है?
देखिए, china यहाँ पर बेट कर रहा है श्रीलंका पे कि श्रीलंका को अधिकार मिल जाए इस सी माउंट पर माइनिंग करने का। और उसके बाद देखिए ऑब्वियसली श्रीलंका के पास पैसे तो है नहीं कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव शिप्स भेजें और अंडर वाटर माइनिंग करें, उसके लिए मिलियंस परहैप्स बिलियंस की इन्वेस्टमेंट चाहिए होगी फॉर अ लॉन्ग टाइम, तो वहाँ पे आ जाएगी चाइनीज कंपनीज। तो इसलिए देखिए china का प्लान यही है कि india को पीछे करके श्रीलंका के थ्रू ये लोग इस सी बैंड पे माइनिंग करना स्टार्ट कर देंगे। अगर china यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाता है, ये india के लिए डिजास्टर होगा। बट लग रहा है, मुझे पर्सनली लग रहा है, जो मैं रिपोर्ट्स पढ़ रहा हूँ, जो स्टेटमेंट्स को मैंने एनालाइज किया है, nikitin seamount भारत को मिल जाएगा और भारत यहाँ पर माइनिंग करेगा, कोबाल्ट निकालेंगे हम। और दुनिया की जो निर्भरता है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो पर, जी हाँ, यहाँ पे आप देख पाओगे अफ्रीका में एक देश है DRC, Democratic Republic of Congo, इतना स्टेबल कंट्री नहीं है, मगर दुनिया में 60 टू 70 परसेंट जो कोबाल्ट की सप्लाई है इसी कंट्री से आती है। तो अगर nikitin seamount पे india ने प्रॉपरली माइनिंग स्टार्ट कर दी तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो पर दुनिया की जो निर्भरता है ये काफी कम हो जाएगी। और याद रखिएगा, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो की पहली बात तो कोस्ट लाइन बहुत कम है, छोटी सी यहाँ पे कोस्ट लाइन है जहाँ पे इनका एक बंदरगाह है जिससे ये अपना कोबाल्ट एक्सपोर्ट करते हैं। india का केस कंप्लीटली अलग है। अगर हमारे पास बड़े स्केल पे कोबाल्ट आ गया, जो हमारी कोस्ट लाइन है, जो हमारा एक्सपोर्ट का पोटेंशियल है, जो हमारे यहाँ इंटरनल मैन्युफैक्चरिंग का पोटेंशियल है, हमारी इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज है, Mahindra, Tata, various battery companies है, इलॉन मस्क आना चाहते हैं india में, india में ही कोबाल्ट की इतनी खपत हो जाएगी कि शायद इस कोबाल्ट को हम एक्सपोर्ट कर ही ना पाए। तो this can be a game changer for India. देखना ये होगा कि आने वाले समय में nikitin seamount india को मिलता है या फिर china कुछ यहाँ पे एडजस्टमेंट करके एक क्लेम यहाँ पे रख लेता है श्रीलंका की हेल्प से। तो पूरी दुनिया की नज़र आज के समय भारत पे है। आप देखोगे इस पर बीबीसी, सीएनएन सब लोग आर्टिकल पब्लिश कर रहे हैं कि एक अंडर सी रेस चल रही है to mine world's battery metal cobalt. यहाँ पे आप देख पाओगे ये अंडर सी एक्सप्लोरेशन व्हीकल्स हैं, मात्स्या 6000 ये india डेवलप कर रहा है। इसका हम इस्तेमाल करेंगे उस कोबाल्ट के माउंटेन को स्टडी करने के लिए कि कहाँ पे खुदाई करनी है, कहाँ पे माइनिंग करनी है। एक मुझे डर ये लग रहा है कि देखो अंडर वाटर माइनिंग करेंगे, इसका इकोलॉजिकल इम्पैक्ट तो आएगा, जो मरीन लाइफ है वहाँ पे नुकसान होगा, बिल्कुल गंद मचेगा, बहुत सिंपल भाषा में अगर मैं कहूँ पॉल्यूशन होगा। तो india में हो सकता है कि कुछ लोग प्रोटेस्ट करें कि ये गलत है, एनवायरनमेंट के लिए गलत है, वो हम कैसे मैनेज करेंगे। china तो खैर ऐसे लोगों को बिल्कुल हटा देता है, india एक डेमोक्रेसी है, तो वो भी देखना होगा हम उसको कैसे मैनेज करते हैं। तो आने वाला समय बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, कुछ महीनों में इससे रिलेटेड बड़ी डेवलपमेंट्स आएंगी। ऑब्वियसली मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो उस टाइम ले आऊंगा।
और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा कि हाल ही में वो कौन सा देश है जिसने ऑफर किया है इंडिया को मिराज फाइटर जेट, पुराने मिराज फाइटर जेट बारह इनके पास पड़े हुए थे, इनको समझ नहीं आ रहा था क्या करे। ये देश, इस कंट्री के जो ऑफिशियल्स हैं, ये ऑफिशियली इंडिया में आए, बातचीत हुई है भारत सरकार के साथ, और ये लोग कह रहे हैं कि हमारा जो ये मिराज 2000 पुराना पड़ा हुआ है ये सब आप परचेज कर लीजिए। ये ऑफर हाल ही में भारत को किस कंट्री ने दिया है, इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं कि ये जो कंट्री है इसने ऑफर किया है to sell 12 Mirage 2000 fighter jets to India. Delhi में इस पर बातचीत हुई है। बताइए किस कंट्री ने ऑफर दिया इंडिया को ये, यूएई, कतर, सऊदी अरेबिया या फिर ईरान? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, एक क्लासिक कोट है, आपने हो सकता है कि काफी बार देखी भी हो, you can't build a long term future on short term thinking. कुछ महीनों का सोच के कि मैं ये करूंगा, आप कई सालों की प्लानिंग नहीं कर सकते। कई स्टूडेंट्स हैं जो कई सालों की प्लानिंग करना चाहते हैं कि आने वाले दो से तीन साल में इस एग्जाम को मैं अटेम्प्ट दूंगा, ये मेरी स्ट्रैटेजी होगी, इस तरीके से मैं सक्सेसफुल बनूंगा। वेल, उनके लिए StudyIQ लेके आया है StudyIQ long term UPSC batch. ये बैच बनाया गया है स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए जो अभी कॉलेज में है, जिनके पास अभी टाइम है, वो चाहते हैं आराम से आने वाले दो साल में, दो ढाई साल में एक प्रॉपर अटेम्प्ट दे upsc का, प्रॉपर प्रेपरेशन के साथ वो अपना पहला अटेम्प्ट देना चाहते हैं। तो long term batch is for you. तो आपको सिंपली क्या करना है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा लॉन्ग टर्म बैच का, जो शुरू हो रहा है बाय the way twenty fourth June से। जी हाँ, ट्वेंटी फोर्थ जून से ये बैच बिल्कुल फ्रॉम चैप्टर वन स्टार्ट होगा, पूरा syllabus from the beginning start हो जाएगा। और ये जो लॉन्ग टर्म बैच है ये स्पेशल इसलिए है क्योंकि वैलिडिटी आपको यहाँ पर मिलती है एक्स्ट्रा लार्ज, छत्तीस महीने की यहाँ पे आपको मिलती है वैलिडिटी, जहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलेगी, one to one mentorship, prelims test series obviously आपके लिए फ्री है ही, आंसर राइटिंग प्रोग्राम आपको मिलेगा। और जैसे ही आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, मेंस एग्जाम के लिए StudyIQ आपको ऑप्शन देता है कि अगर आप चाहें आप दिल्ली आ सकते हैं, दिल्ली में आके पढ़ सकते हैं अंडर StudyIQ's गाइडेंस। यहाँ पे आपके एकोमोडेशन का खर्चा, बाकी खाने का खर्चा, ये सब उठाएगा StudyIQ, और इंटरव्यू तक ये कोर्स आपका साथ निभाएगा। और अगेन जो प्राइस यहाँ पर लिखा है ये कभी भी पे मत कर देना, और जो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कोड्स दिख रहे हैं, अगर आप ये कोड्स लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। Use the code PD10 और आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट पॉसिबल। आप basically thousand rupees per month pay कर रहे होंगे for this thirty six month long course, और आप upsc एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं घर बैठ के या फिर जहां भी आप चाहें। So if you are thinking long term, अगर आपकी शॉर्ट टर्म थिंकिंग नहीं है, एक लंबा टारगेट लेके आप चल रहे हैं, you can purchase this course by using the code PD10. So use this code and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.